हेलो फ्रेंड्स आम निरे शर्मा फ्रों मेटाजॉन इन्फो टैग और मैं आपका वेलकम करता हूं इस मेटाजॉन की वंडरफुल दिनिया के अंदर और आज हम एक कॉश्चिन के बारे में बात करेंगे जो मोस्ट ओफ दा टाइम आपसे इंटर्व्यू में पुछे जाता ह और वो कॉश्चिन क्या है वो कॉश्चिन है what's the difference between final, finally and finalize most of the time आपसे इंटर्व्यू में ये कॉश्चिन पुछे जाता है आज इस कॉश्चिन के answer के बारे में बात करेंगे तो मैं आपको बता दूँ जो final keyword है ये तीन चीजों में use हो सकता है first class के अंदर use हो सकता है, दूसरा variable के साथ use हो सकता है और तीसरा method के साथ use हो सकता है, किसके साथ use हो सकता है, methods के साथ use हो सकता है तो final keyword जो है सिर्फ class के साथ, variables के साथ, या methods के साथ use होगा जो finally keyword है, ये try catch block के साथ use होता है exception handling के वक्त ये try catch में use होगा finally और finally के बारे में rule यह है कि अगर एक बार control try के अंदर गया तो finally execute हो गई ही होगा क्या कहा मैंने अगर control एक बार try के अंदर गया तो finally execute हो गई ही होगा सिर्फ कुछ scenarios है तब finally execute नहीं होता इसके लिए आपको next video देखनी बड़ेगी अभी मैंने सिर्फ यह बता है कि final class variables and method के साथ use हो सकता है जो finally keyword है यह try catch block के साथ use होता है और catch के बार में आता है और हमेशा execute होता ही होता है अगर control try के अंदर एक बार गया तीसरा देखते है finalize क्या keyword है finalize finalize एक method है जो की object class के अंदर है और यह garbage collection जब होता है जब garbage collector आता है और object को collect करके लिए जाता है heap memory से जैसी object को clean करेगा उस वक्त at most finalize एक बार call हो गई ही होगा यानि किसी भी method का finalize method maximum एक ही बार call हो सकता है और कब call होता है जब garbage collector आता है और object को heap memory से clean कर रहा होता है उस वक्त finalize method आपका call होता है तो final, finally and finalize final class and variable and method के साथ यूज होगा finally try catch के साथ यूज होगा और finalize एक method है जो object class के अंदर है और JVM इसे हर एक object के life में maximum एक ही बार call करता है और कब call करता है जब ये object garbage collect हो रहा होता है जब heap memory से इसे clean कर रहा होता है तब ये call होते हैं ये जो description मैंने दी बहुत ही short description दी अगर आप इसका detail में answer चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि एक एक चीज आपको बहुत अच्छे से clear हो तो हमारी next video आप जरूर देखें उसके अंदर आपको इस video के नीचे आपको link मिल जाएगा उस link पर जब आप click करेंगे तो आपको detailed description मिलेगी कि final class के साथ कैसे use हो सकता है variable के साथ कैसे use होता है और method के साथ कैसे use होता है finally किस तरह किसे use करते हैं और finalize का क्या use है अगर आप इसे detail में study करना चाहते हैं जो कि interview के लिए जरूरी है तो मैं आपको suggest करूँगा next video जुरूर देखें उसमें आप इसकी detailed description get कर पाएंगे all the best